हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा important topic community health nursing के अंतर्गत आज हम लोग health administration at state level यानी कि राज्य स्तर पर स्वास्थ्य प्रशासन के बारे में डिस्कशन करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश में समझने को मिलेगा। यदि आप इस विडियो का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और यदि आपको ये विडियो अच्छा लगता है, आपको ये चैनल अच्छा लगता है, आपके लिए helpful है, तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे nursing से रिलेटेड विडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। विडियो को कंप्लीट वॉच किया करें, इससे आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन की, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट क्या लिखा है, the state health administration was started in 1919, ठीक है। याद रखिएगा अगर हम स्टेट लेवल की बात करते हैं तो Health Administration सबसे पहले स्टेट लेवल पर कब शुरू हुआ था, तो आपको याद रखना है 1919 में इसकी सबसे पहले शुरुआत हुई थी, ठीक है। चलिए स्टेट्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर, याद रखिएगा अगला हमारा पॉइंट है प्रत्येक राज्य की एक अपनी जिम्मेदारियां होती हैं, क्या-क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला हमारा हेल्थ केयर डिलीवरी यानी कि स्वास्थ्य सेवा को प्रदान करना या मुहैया कराना, ठीक है। अगला क्या है हमारा हेल्थ प्रमोशन, ठीक है, हेल्थ का प्रमोशन करना। रिहैबिलिटेशन जिसको हम पुनर्वास कहते हैं, ठीक है। प्रिवेंटिव डिजीज़, बीमारियों की रोकथाम करना, ठीक है। ये सारे काम क्या हैं, एक राज्य के होते हैं, राइट। चलिए अगला हमारा पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है, in all the states the management sector comprises. अगर हम कोई भी राज्य की बात करते हैं, चाहे यूपी की बात है, चाहे एमपी हो, कोई भी स्टेट हो, ठीक है, तो प्रत्येक स्टेट जो है तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है, ठीक है। सबसे पहला क्या होता है हमारा state ministry of health and family welfare, जिसको हम स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय कहते हैं, ठीक है। दूसरा क्या हमारा Health Secretariat यानी कि स्वास्थ्य सचिवालय। तीसरा क्या होता है डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य निदेशालय, ठीक है। तो ये तीन एलिमेंट होते हैं प्रत्येक राज्य में, चाहे कोई सा भी राज्य हो, इन तीन रा-, इन तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। क्लियर है। चलिए तो अब हम सबसे पहले बात करेंगे state ministry of health and family welfare यानी कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के बारे में, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके हेड की, प्रमुख कौन होता है, याद रखिएगा स्टेट मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, ठीक है, यानी कि स्वास्थ्य, आ, राज्य स्वास्थ्य मंत्रालय या मंत्री, ठीक है। इसके बाद अदर हम देखते हैं, अदर कौन कौन ऐसे आ जाते हैं इसमें, तो डिप्टी मिनिस्टर आ जाता है, ठीक है, जिसको हम उपमंत्री कहते हैं। ये स्टेट मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से छोटा पद होगा, ठीक है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है, they have political responsibilities and responsibilities for administration and management of health and family welfare services in their state, ठीक है। कहना क्या चाहता है कि इनके पास राजनीतिक जिम्मेदारियों के अलावा, देखिए ये अपने पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो करते ही करते हैं, ठीक है, राजनीति तो करते ही करते हैं नेता लोग, इसके अलावा इनका क्या काम होता है, तो याद रखिएगा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण सेवाओं का प्रबंधन और प्रशासन की जिम्मेदारी भी इन्हीं के पास होती है, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अब नेक्स्ट एलिमेंट की, Health Secretariat यानी कि स्वास्थ्य सचिवालय, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है each state have separate secretariat, ठीक है। प्रत्येक राज्य का एक अपना अलग सचिवालय होता है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करते हैं इनके मेंबर्स की, ठीक है, तो सबसे पहला जो इनका हेड होगा वो कौन होगा, याद रखिएगा हेल्थ सेक्रेटरी, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, स्वास्थ्य सचिव कहते हैं। याद रखिएगा ये जो सचिव होता है एक आईएएस ऑफिसर होता है, राइट। चलिए इससे छोटा कौन होगा, एडिशनल हेल्थ सेक्रेटरी, ठीक है, यानी कि अतिरिक्त स्वास्थ्य सचिव होगा, ठीक। फिर इससे छोटा कौन होगा, डेप्टी हेल्थ सेक्रेटरी, ठीक है, यानी कि उप स्वास्थ्य सचिव होगा, राइट। इससे छोटा कौन होगा, असिस्टेंट हेल्थ सेक्रेटरी यानी कि सहायक स्वास्थ्य सचिव होगा, ठीक। और इसके अतिरिक्त अदर जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ्स हैं, ठीक, वो उसके अंतर्गत आ जाते हैं, राइट। चलिए फंक्शन देख लेते हैं Health Secretariat के क्या क्या फंक्शन होते हैं। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है coordination with government of India and other state government, यानी कि प्रत्येक राज्य जो होता है वो केंद्र सरकार और अपने से जो दूसरे जो राज्य हैं, ठीक है, उनके साथ में क्या है कोऑर्डिनेशन, एक समन्वय स्थापित करता है। कौन, हमारा Health Secretariat करेगा, राइट। चलिए अगला पॉइंट क्या है, prepare different law and rules for health, ठीक है, स्वास्थ्य के लिए विभिन्न प्रकार के कानून और नियमों का ये जो है फॉर्मेशन करता है, निर्माण करता है, ठीक है, उसको बनाता है। अगला क्या हमारा पॉइंट है, फॉर बेटर हेल्थ सर्विसेज, ठीक है, एक अच्छे स्वास्थ्य के लिए to prepare health budget with state ministry of health, ठीक है। तो ये क्या करता है, एक अच्छे लोगों को जो है बेटर हेल्थ सर्विसेज मिले, तो इसके लिए क्या करता है ये जो हमारा Health Secretariat है ये स्टेट मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साथ मिलकर जो है हेल्थ बजट यानी कि जो स्वास्थ्य बजट है उसका फॉर्मेशन करता है, ठीक है, या उसके निर्माण में ये हेल्प करता है। कौन, हमारा Health Secretariat, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एलिमेंट हमारा डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य निदेशालय, ठीक है। तो पहला पॉइंट हमारा वर्क एट टेक्निकल लेवल, ठीक है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ होता है याद रखिएगा ये टेक्निकल लेवल पर कार्य करती है, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग मेंबर्स की। तो सबसे इसका जो हेड होगा वो उसका डायरेक्टर कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा ये एक पीसीएस ऑफिसर होता है, ठीक। इससे छोटा कौन होगा, ज्वाइंट डायरेक्टर होता है, राइट। ज्वाइंट डायरेक्टर से छोटा कौन होगा, डेप्यूटी डायरेक्टर होता है, ठीक है। और डेप्यूटी डायरेक्टर से छोटा कौन होता है, असिस्टेंट डायरेक्टर होते हैं, क्लियर है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग फंक्शंस के, क्या क्या इनके कार्य होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट क्या है, study health problem such as tuberculosis, leprosy, ठीक है, तपेदिक कुष्ठ रोग, ठीक है, ऐसी स्वास्थ्य समस्याओं का ये अध्ययन करते हैं, ठीक है। कौन कौन सी बीमारियों का, जैसे आपका ट्यूबरक्लोसिस हो गई, लेप्रेसी हो गया, ठीक है, तो इन बीमारियों का ये अध्ययन करते हैं, क्लियर है। अगला क्या हमारा, implementation of national health programmes, ठीक है, जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम होते हैं उनका क्रियान्वयन करना।
नेक्स्ट हमारा पॉइंट है provide primary health services, school health services, family planning services, MCH, occupational health services etcetera, ठीक है। और क्या क्या हमें प्रदान करता है, याद रखिएगा प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करते हैं, ठीक है, स्कूल स्वास्थ्य सेवाएं हो गया, परिवार नियोजन सेवाएं हो गई, एमसीएच हो गया, ठीक है, व्यावसायिक स्वास्थ्य सेवाएं आदि जो है ये प्रदान करता है, ठीक है। चलिए अगला क्या हमारा कलेक्शन ऑफ वाइटल स्टैटिस्टिक्स, यानी कि जैविक आंकड़ों का कलेक्शन करता है। जैविक आंकड़े क्या होगा, जैसे आपकी मृत्यु दर हो गया, जन्म दर हो गया, क्लियर है। अगला हमारा फंक्शन है encouraging reproductive and child health, यानी कि प्रजनन एवं बाल स्वास्थ्य को प्रोत्साहित करेगा, क्लियर है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है इंप्रूवमेंट ऑफ न्यूट्रिशनल प्रोग्राम, ठीक, पोषण कार्यक्रम में सुधार लाना, ठीक है। अगला क्या है controlling of food adulteration. Food adulteration का मतलब क्या है, मिलावटखोरी, ठीक है, तो मिलावटखोरी पर यह नियंत्रण रखना, इसका ये भी एक काम होता है, क्लियर है। अगला हमारा पॉइंट है मेडिकल एंड nursing एजुकेशन, ठीक है, चिकित्सा और नर्सिंग शिक्षा ये भी देखती है, ठीक है। अगला हमारा क्या है training of nurses, female health workers and other health workers, ठीक है, नर्सिंग हो गई हमारी, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता हो गए और अन्य जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनके प्रशिक्षण को देखना, ठीक है, उनका ट्रेनिंग की व्यवस्था करना, ये भी एक कार्य होता है, राइट। आशा करता हूँ टॉपिक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा comment करके जरूर बताएं। यदि आपको ये विडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care and bye bye. Thank you so much.